Hello everyone, welcome to competitive exams tech prep. मेरा नाम पुष्पांजलि और मैं इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करने जा रही हूँ gradle in android. Gradle को हम development of Android application subject के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। तो एंड्रॉयड में हम किस तरह से gradle को यूज़ करते हैं ये सब जानने वाले इस वीडियो के अंदर। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आप मेरे चैनल पर जुड़े नहीं हैं तो जुड़ जाइए, कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल बटन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और ऐसी यूज़फुल वीडियोस आप देख पाएँ। आप मुझे Telegram पे ही फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ से चेक करके ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो ज़रूर ज्वाइन कर लें। Devlopment of Android application की पूरी प्लेलिस्ट को एक्सेस करने के लिए भी लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे दिया है, वहाँ से आप डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हैं प्लेलिस्ट को। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं अपने टॉपिक को, जो है gradle. बात करेंगे हम gradle की, तो gradle क्या है? एंड्रॉयड में हमारा जो gradle होता है, इसे हम किसी भी एंड्रॉयड के एप्लीकेशन को या फिर एंड्रॉयड के प्रोजेक्ट को बिल्ड करने के लिए हम gradle का यूज़ करते हैं। ठीक है, तो एंड्रॉयड में हमारा कोई भी प्रोजेक्ट अगर हमें बिल्ड करना है तो उसमें हमारा gradle का यूज़ कर सकते हैं हम। ठीक है, तो ये जो है एक तरह से हम बिल्ड सिस्टम की तरह gradle को यूज़ करते हैं अपने एंड्रॉयड एप्लीकेशन के अंदर और इसके थ्रू हम अपने प्रोजेक्ट को बिल्ड करते हैं। तो ये एक क्या है, gradle एक बिल्ड सिस्टम है जो हमारा रिस्पॉन्सिबल होता है कंपाइलेशन, टेस्टिंग, डिप्लॉयमेंट और जो भी आपका कोड है उसको डेक्स फाइल में कन्वर्ट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है gradle. ठीक है, तो gradle जो है वो आपका कंपाइलेशन भी करेगा, टेस्टिंग भी करेगा, डिप्लॉयमेंट और जो आपका कोड है उसको .dex file के अंदर कन्वर्ट करने का काम भी gradle करता है। ठीक है, तो बेसिकली आपके डिवाइस पे जो एप्लीकेशन है उसको रन करने का काम करता है gradle. ठीक है, तो gradle एक बिल्ड सिस्टम है जिसके थ्रू आप कोड को कंपाइल कर सकते हैं, टेस्ट कर सकते हैं, डिप्लॉयमेंट कर सकते हैं और जो आपका कोड है उसको .dex file में आप कन्वर्ट कर सकते हैं। इस तरह से आप कोई भी एप्लीकेशन अपने डिवाइस पे रन कर सकते हैं with the help of Gradle. तो gradle हमारा इनिशियली कब आया था? Gradle हमारा इनिशियली रिलीज़ किया गया था 2007 में। ठीक है, और इनिशियली इसको रिलीज़ किया गया था 2007 में और स्टेबली इसको रिलीज़ किया गया था नवंबर 18, 2019 में। यानी जो आपका लेटेस्ट वर्जन इसका है वो क्या है, 6.0.1। ठीक है, तो gradle का जो वर्जन है 6.0.1, ये लेटेस्ट वर्जन है जिसे आज हम यूज़ कर रहे हैं करंट टाइम में। Gradle जो है हमारा, इसमें आपका एंट और मैवन, इन दोनों के आपके एडवांटेजेस हैं और इन दोनों के एडवांटेज को जो है वो gradle हमारा देता है, ठीक है। और जो भी आपके ड्रॉबैक्स हैं इन दोनों में उसको रिमूव करता है। यानी बेसिकली आप कह सकते हैं कि एंट और मैवन का जो आपका फीचर था उससे ज़्यादा एनहांस फीचर है gradle के अंदर। तो इन दोनों का एडवांटेज हमारा gradle के अंदर है। उसके बाद जो भी ड्रॉबैक्स इसके अंदर थे एंट और मैवन के अंदर, उसके ड्रॉबैक्स को भी ये रिमूव करता है, ठीक है। अब आगे बात कर लेते हैं, अगर एंड्रॉयड स्टूडियो में हम बात करें gradle सिस्टम की, तो एंड्रॉयड स्टूडियो में हमारा gradle सिस्टम जो है वो प्री इंस्टॉल्ड होता है, यानी पहले से जो है gradle सिस्टम इंस्टॉल होता है हमारे एंड्रॉयड स्टूडियो के अंदर। तो हमें इसे एडिशनली किसी सॉफ्टवेयर के थ्रू इंस्टॉल नहीं करना होता है, ठीक है। यानी जब भी हम अपने प्रोजेक्ट को बिल्ड कर रहे हैं तो वहाँ पे हमें एडिशनल कोई भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना नहीं होता है। gradle जो है हमारा प्री इंस्टॉल होता है हमारे एंड्रॉयड स्टूडियो के अंदर। जब भी हम एंड्रॉयड स्टूडियो में हम रन बटन पे क्लिक करेंगे तो हमारा gradle जो टास्क है वो ऑटोमेटिकली ट्रिगर हो जाता है, ऑटोमेटिकली अकर हो जाता है और प्रोजेक्ट को बिल्ड करना स्टार्ट कर देता है, ठीक है। और जब हमारा gradle जो है वो अपने टास्क को कंप्लीट कर लेता है, यानी पूरा का पूरा प्रोजेक्ट को बिल्ड कर लेता है, तो जो आपका ऐप है यानी एप्लीकेशन जो है वो आपका कनेक्टेड डिवाइसेस पे रन करने लगता है, ठीक है। इस तरह से हमारा प्रोजेक्ट जो है वो पूरा बिल्ड हो जाता है। तो एक तरीके से आप कह सकते हैं ये क्या है, ऑटोमेशन टूल है, ठीक है। ऑटोमेटेड टूल है आपका gradle, जिसके थ्रू आप अपने प्रोजेक्ट को बना रहे हैं। तो ये बिल्ड सिस्टम जो है, तो gradle क्या करता है, gradle एक कंपाइलर नहीं है, ठीक है। तो ना ही कंपाइलर है ना ही लिंकर है ये, लेकिन ये क्या कर रहा है, ये जो भी कंपाइलेशन का ऑपरेशन है उसको कंट्रोल करेगा, उसको सुपरवाइज करेगा, और जितनी आपकी फाइल को लिंकिंग करना है उसको भी कंट्रोल करने का काम, उसको भी सुपरवाइज करने का काम करता है gradle, ठीक है। तो ये बेसिकली आपका खुद कंपाइलर नहीं होता है, लिंकर नहीं होता है, लेकिन जो आपका कंपाइलिंग ऑपरेशन है या लिंकिंग ऑपरेशन है उसमें हमारा gradle जो है वो यूज़ किया जाता है, ठीक है। इसके बाद अगर आपका कोई भी टेस्ट केस जो है वो उसको रन करना है, या आपको कोड को इवेंचुअली आपको बंडल करना है, एक साथ करना है, एक APK file में कन्वर्ट करना है उस कोड को, तो उसके लिए भी हम gradle का यूज़ करते हैं। तो बेसिकली आपके दो gradle फाइल्स को यूज़ किया जाता है। build.gradle file को यूज़ करते हैं हम अपने एंड्रॉयड स्टूडियो प्रोजेक्ट के अंदर, जिसके अंदर हम अपने एंड्रॉयड प्रोजेक्ट को बना रहे हैं। तो एंड्रॉयड स्टूडियो प्रोजेक्ट में हम दो बेसिकली फाइल्स को यूज़ करते हैं। कौन कौन से, एक तो हमारा एप्लीकेशन के लिए होता है और एक यानी एप्लीकेशन लेवल पे होता है, और एक हमारा प्रोजेक्ट लेवल पे होता है, ठीक है। तो यानी फाइल्स को हम बिल्ड करते हैं प्रोजेक्ट लेवल पे, तो दो तरीके का आपका Gradle फाइल यूज़ किया जाता है आपके एंड्रॉयड स्टूडियो प्रोजेक्ट के अंदर। तो हम देख लेते हैं, इसको डायग्राम से समझ लेते हैं किस तरह से हम इसको देखते हैं। देखिए, सबसे पहले हम क्या होता है, जो भी आपकी एप्लीकेशन के अंदर सोर्स कोड है या फिर जो आपकी रिसोर्स फाइल्स हैं, ठीक है, AIDL file है और आपका JAR libraries हैं, AAR libraries हैं, या फिर आपका कह सकते हैं .manifest.xml file है। ये सारी जो फाइल्स हैं उनको पहले कंपाइलर क्या करता है, कंपाइल करता है और कन्वर्ट कर देता है उसको डेक्स फाइल में, .dex file में कंपाइलर जो है उसको कन्वर्ट कर देता है। ठीक है, तो यहाँ आप देख सकते हैं सबसे पहले क्या होता है, बिल्ड प्रोसेस में जब हमारा Gradle प्रोजेक्ट को बिल्ड कर रहा है, प्रोजेक्ट को बना रहा है, क्योंकि वो Gradle जो है एक ऑटोमेटेड टूल है, वो पहले से बना हुआ टूल है, वो आपके प्रोजेक्ट को बनाने के लिए ही आपका डेवलप किया गया है। तो इस बिल्ड प्रोसेस में हमारा क्या होता है, कंपाइलर सबसे पहले क्या करता है, सोर्स कोड को और रिसोर्सेज को और एक्सटर्नल जो भी लाइब्रेरीज हैं, जैसे JAR file है या फिर Android manifest.xml file है, जिसके अंदर हमारा एप्लीकेशन का मेटा डेटा स्टोर होता है आप manifest.xml file में, तो इन सबको लेता है और कन्वर्ट कर देता है .dex file के अंदर, यानी डाल्विक एग्जीक्यूटेबल फाइल के अंदर हमारा चेंज कर देता है इसको कंपाइलर। और इसके अंदर हमारा क्या क्या आता है, बाइट कोड्स इंक्लूड होते हैं, ठीक है, और उस बाइट कोड को सारे एंड्रॉयड सब डिवाइसेस जो है वो सपोर्ट करते हैं। यानी जब आपका एप्लीकेशन रन करेगा किसी भी एंड्रॉयड डिवाइस के अंदर, तो वो बाइट कोड जो है वो हर एक एंड्रॉयड डिवाइस पे आपका सपोर्ट करेगा। ठीक है, then जो आपका APK manager जो है, आप देखिए यहाँ पे आप क्या होगा, .dex file जो है वो आपका कन्वर्ट हो गया। फिर जो आपका APK file है ये क्या करेगा, तो आपका APK manager क्या करेगा, इस .dex file को जो आपका कंपाइलर कन्वर्ट किया है उस .dex file को और जितने सारे अदर रिसोर्सेज हैं उनको हमारे एक सिंगल APK file में कन्वर्ट कर देगा। ठीक है, तो जो आपका APK manager है वो क्या करेगा, वो .dex file को और जो भी अदर आपके रिसोर्सेज हैं इनको कंबाइन करके वो क्या कर देगा, एक सिंगल APK file बना देगा। ठीक है, सिंगल APK file बना देगा। और APK manager क्या करेगा, APK manager debug को साइन करेगा या फिर उस APK को रिलीज़ कर देगा। ठीक है, और इसके थ्रू आपका क्या होगा कि आपका प्रोजेक्ट जो है वो बिल्ड हो जाएगा। तो इस तरह से हमारा Gradle जो है वो वर्क करता है। एक बार हम डायग्राम से समझ लेते हैं फिर से।
पहले तो हमारा क्या हुआ, एप्लीकेशन के अंदर जो भी सोर्स कोड है, जो भी रिसोर्सेज हमारी रिसोर्स फाइल्स यूज़ हो रही हैं, या जो भी आपकी लाइब्रेरीज यूज़ हो रही हैं, या manifest.xml file जिसके अंदर आपके एप्लीकेशन का मेटा डेटा होता है, इन सारी फाइल को कंबाइन करके कंपाइलर क्या करेगा, उसको .dex file में कन्वर्ट कर देगा। फिर .dex file और अदर जो रिसोर्सेज बची होंगी उनको मिला के APK manager क्या करेगा, सिंगल APK file में कन्वर्ट कर देगा और इस APK file को हमारा एग्जीक्यूट किया जाता है, जिसके थ्रू आपका प्रोजेक्ट जो है वो बिल्ड हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से हमारा Gradle वर्क करेगा। तो डीबग APK जो है हमारा जनरली यूज़ किया जाता है फॉर टेस्टिंग पर्पस। तो डीबग APK हमारा यहाँ पे यूज़ हो रहा है, देखिए डायग्राम के अंदर डीबग APK ये हमारा टेस्टिंग के लिए यूज़ हो रहा है। ठीक है, तो ये टेस्टिंग पर्पस से यूज़ होगा, यानी हम कह सकते हैं कि ये हमारा यूज़ किया जाएगा डेवलपमेंट स्टेज पे, सिर्फ डेवलपमेंट स्टेज पे हमको इसको यूज़ करेंगे, क्योंकि हमारा डेवलपमेंट हो चुका तो हम इसको टेस्ट करेंगे। तो जब आपका एप्लीकेशन कंप्लीट हो जाएगा, उसमें सारे फीचर्स जो हैं आप के डेवलप हो जाएंगे, तो आप अपने एप्लीकेशन को पब्लिश कर देंगे, ठीक है, अपने एक्सटर्नल यूज़ के लिए। उसके बाद हम आपका जो रिलीज़ APK है उसको जब भी हमारा टेस्टिंग करना होगा तो हम उसको टेस्टिंग कर सकते हैं। ठीक है, तो हमारा इस तरह से Gradle वर्क करता है। तो I hope आपको Gradle समझ में आया होगा। Gradle क्या है, एक ऑटोमेटेड टूल है, एक बिल्ड सिस्टम है जिसके थ्रू हम अपने एप्लीकेशन को एंड्रॉयड के अंदर डेवलप कर सकते हैं। ठीक है, तो किस तरह से काम करता है हमने समझ लिया है। I hope आपको समझ में आया होगा, वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर जुड़े नहीं है तो जुड़ जाइएगा। Thank you for watching.